गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं GNDU का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये। GNDU Amritsar में बहुत सारी वैकेंसीज निकली हैं teaching and non teaching departments में। तो ये नोटिफिकेशन हम आपको पढ़ के बता देते हैं पूरी डिटेल में। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। सारा कुछ इस वीडियो में कवर अप किया गया है कि आपने ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है, फ़ीस कितनी है, वैकेंसीज कितनी है, आपको क्या क्या करना पड़ेगा। तो चलो शुरू करते हैं। Online application are invited for the various teaching and non-teaching posts in the university. Online registration of application for these posts will be start from 11 January and end on 31 January. Last date for submitting hard copy of the online submission application is 7 फरवरी। तो आगे चलते हैं। तो ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट नंबर वन। तो वीडियो एकदम स्लो है, जिसने स्क्रीनशॉट लेना है वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके भी पढ़ सकते हैं। तो स्टार्टिंग में आपको बताया गया कि ऑनलाइन आपने ये फॉर्म भरना है, ऑनलाइन के थ्रू ही भर सकते हैं और जो फीस है वो नॉन रिफंडेबल है। तो जो सीरियल नंबर हम आपको नीचे बताएंगे, पोस्ट वन से नाइन है, उसकी फ़ीस है ग्यारह सौ अस्सी रुपये। उसके बाद जो सीरियल नंबर पे पोस्ट होंगी नीचे टेन टू इलेवन, उसकी फ़ीस है नाइन हंड्रेड फोर्टी फोर। तो ये नोटिफिकेशन आप आराम से पढ़ सकते हैं, वीडियो एकदम स्लो है। तो ये बचा कुचा जो ऊपर नोटिफिकेशन है ये भी आप आराम से पढ़ें। GNDU की जो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपने जाके ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो वो साइट है W W W dot G N D U dot A C dot in पर। चलो अब आगे चलते हैं। तो important dates, opening date for online registration of application ग्यारह जनवरी। ग्यारह जनवरी से ऑनलाइन फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं, तो आप सब भर सकते हैं। Last date for online registration और सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन is इकतीस जनवरी। तो इकतीस जनवरी तक लास्ट डेट है ऑनलाइन फॉर्म भरने की। और जो हार्ड कॉपी ऑनलाइन सबमिट कराने की जो लास्ट डेट है वो है सात फरवरी। तो अब आगे चलते हैं डिटेल ऑफ पोस्ट। तो ये रहा सबसे पहले एक साइड में सीरियल नंबर, उसके बाद नेम ऑफ पोस्ट्स और पे स्केल, उसके बाद डिपार्टमेंट्स, उसके बाद नंबर ऑफ पोस्ट्स। तो एक एक करके हम बता देते हैं। तो serial number one, dean college development council, तो गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट है और नंबर ऑफ पोस्ट एक पोस्ट है। उसके बाद प्रोफेसर सेकंड नंबर पे, तो इसकी पोस्ट जो है वो भी एक ही है। उसके बाद सेकंड प्रोफेसर, जो ऊपर वाले प्रोफेसर की वैकेंसीज है वो है हिस्ट्री और रीजनल स्टडीज़ की डिपार्टमेंट। उसके बाद जो थर्ड नंबर पे प्रोफेसर है वो है Guru Nanak Dev university regional campus Jalandhar, law में एक वैकेंसी। तो उसके बाद serial number four associate professor, तो डिपार्टमेंट्स जो हैं वो है history, agriculture, mass communication, sociology, law, psychology. तो ऐसे ऐसे करके आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, एक एक वैकेंसी है इन सभी में। उसके बाद आगे चलते हैं फिफ्थ नंबर डायरेक्टर, तो इसकी पोस्ट भी एक है। उसके बाद assistant professor hotel management, tourism, tourism hotel management one one post, B C एक।
एससी एक एक एक, टोटल दो दो पोस्टें। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ऐसे ऐसे करके पोस्टर्स हैं। तो ये लो में जैसा कि आप देख सकते हैं, एक वैकेंसी जर्नल, एक एससी स्टूडेंट, माइक्रोबायोलॉजी एक वैकेंसी, तो ऐसे ऐसे करके आप देख सकते हैं। इसके बाद केमिस्ट्री। तो वीडियो एकदम स्लो है, अगर आपने स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके पढ़ सकते हैं। तो आप बात करते हैं सीरियल नंबर सेवन पे जो पोस्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर, तो डिपार्टमेंट आपके सामने है, स्पोर्ट्स साइंस एंड मेडिकल, तो बीसी एक वैकेंसी, एससी एक वैकेंसी। उसके बाद eighth number director youth welfare Guru Nanak Dev university एक वैकेंसी। उसके बाद नाइन्थ नंबर पे medical officer male university health centre department, उसका वैकेंसी एक। उसके बाद clerk cum junior data entry operator Guru Nanak Dev university, total पैंतीस पोस्ट हैं, ग्यारह जनरल। उसके बाद जनरल फीमेल सेवन, उसके बाद ऐसे ऐसे करके आप देख सकते हैं एससी की भी वैकेंसीज हैं। उसके बाद आगे चलते हैं इलेवेंथ नंबर लास्ट है security guard Guru Nanak Dev university में टोटल चौबीस वैकेंसीज हैं। तो जनरल, एससी, फीमेल, मेल सब आपको इसमें दिया गया। उसके बाद आगे चलते हैं। तो ये पूरा नोटिफिकेशन है आपकी स्क्रीन पे, आप आराम से डिटेल में पढ़ सकते हैं। अगर हम डिटेल में एक एक चीज़ बताने लग पड़े तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो हमने मेन मेन चीज़ आपको बता दी है, बाकी आप ये नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। वीडियो एकदम स्लो है। तो ये रहे नोट्स इंपॉर्टेंट कुछ, आप आराम से ये वीडियो पॉज कर करके ये नोट्स ज़रूर पढ़ें। उसके बाद आगे चलते हैं। तो ये रहे dean college development council qualification. अगर डीन में आपने ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो आपके पास क्या-क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, तो ये आपकी स्क्रीन पे है। उसके बाद आगे चलते हैं। तो ये उससे रिलेटेड नोट, जिसने डीन में ऑनलाइन फॉर्म भरना है अपना, तो आपको कितने परसेंट मार्क्स पहले होने चाहिए आपके, क्या क्या चाहिए आपको, सारा कुछ इसमें बताया गया। तो अब आगे चलते हैं। तो ये रही प्रोफेसर की जो वैकेंसीज हैं history and regional studies and law में, तो क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए आपकी स्क्रीन पे। उसके बाद आगे चलते हैं और इम्पोर्टेंट नोट्स हैं, ये भी आप ज़रूर पढ़ें। तो अब आगे चलते हैं। तो ये रहा associate professor history mass communication sociology law में साइकोलॉजी, तो ये आप ज़रूर पढ़ें।
उसके बाद नोट, वीडियो एकदम स्लो है, आपने स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके भी पढ़ सकते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है पर पूरी डिटेल में आपको सारा कुछ बता दिया गया है। उसके बाद एसोसिएट प्रोफेसर म्यूजिक क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए, तो वीडियो इसलिए लंबी है क्योंकि हमने पूरा कुछ बता दिया है कि आपको क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कैसे कैसे फॉर्म भरना है, कौन सी लास्ट डेट है, कितनी वैकेंसीज है, सारा कुछ वीडियो में कवर कर दिया गया। तो ये नोट्स, उसके बाद आगे चलते हैं। तो वीडियो एकदम स्लो है, आप आराम से वीडियो पॉज कर करके पढ़ें। सबसे पहले हमने आपको बता दिया था कि लास्ट डेट कब है, ऑनलाइन फॉर्म कब भरना है, फ़ीस कितनी है, उसका वैकेंसीज कितनी है, कौन सी पोस्ट की कितनी वैकेंसीज हैं, और अब हम आपको बता रहे हैं कि आपको क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए है। तो आगे चलते हैं। तो ये उस पोस्ट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट नोट्स। उसके बाद आगे चलते हैं। तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके पढ़ें। उसके बाद आगे चलते हैं। तो ये assistant professor hotel management and tourism qualification आपके सामने। तो सभी का एक एक करके बताया गया, तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके पढ़ें। आगे चलते हैं। डायरेक्टर यूथ वेलफेयर क्वालिफिकेशन क्या चाहिए आपकी स्क्रीन पे। उसके बाद नीचे medical officer male university health centre, उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, नोट आपने ज़रूर पढ़ना। उसके बाद clerk cum junior data entry operator के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, उसके बाद नोट। उसके बाद नीचे सिक्योरिटी गार्ड के लिए आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, उसके बाद नीचे उसके नोट्स। उसके बाद ये कैसे आपने ऑनलाइन फॉर्म भरना है सभी डिपार्टमेंट का, क्या-क्या आपने ऑनलाइन फॉर्म भरते टाइम ध्यान में रखना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं आपको आपकी स्क्रीन पे दिया गया। उसके बाद उसका सेकंड पॉइंट, उसके बाद आगे चलते हैं थर्ड पॉइंट। तो ये सारे पॉइंट्स आप ज़रूर पढ़ें, उसके बाद अपना ऑनलाइन फॉर्म भरें। तो जितनी भी वैकेंसीज है आपको पूरी डिटेल में हमने बता दिया है क्या-क्या आपको चाहिए। तो अब आगे चलते हैं। तो ये पूरी डिटेल में एक एक चीज़ बताई गई है कि आपको फ़ोटोग्राफ्स जो लगाने हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं, ओरिजिनल कौन से हैं, फ़ोटोकॉपी किसकी लगानी है, जो आपने डिटेल भरनी है अपनी, date of birth, mobile number, valid email ID, ये सब आपने प्रोवाइड करना है। उसके बाद आगे चलते हैं। तो पूरी डिटेल में ये नोटिफिकेशन है। वीडियो ज़रूर लंबी हो गई है पर आपने पूरी वीडियो ध्यान से पढ़नी है। स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं तो आप आराम से वीडियो पॉज कर करके भी पढ़ सकते हैं। तो GNDU से रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेगी, आपको किसी और चैनल पे जाने की ज़रूरत नहीं है। तो जिसने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।
और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर देना ताकि उनको भी पता लग जाए कि न्यू वैकेंसीज निकल गई हैं GNDU University में। और लास्ट में आपको बताया गया for inquiry regarding online application form, तो ये फ़ोन नंबर आपको दिए गए हैं। तो टाइमिंग जो है वो सुबह नौ बजे से शाम को पाँच बजे तक है। तो आप अगर कोई डाउट है तो वो फ़ोन करके पूछ सकते हैं। तो ये था नोटिफिकेशन। तब तक अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक इस वीडियो को शेयर कर दो, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.